शल्की एपिथेलियम, जिन्हें हम Hindi में शल्की उपकला भी कहते हैं, एपिथेलियम को उपकला कहा जाता है। ये शल्की एपिथेलियम चपटी कोशिकाओं से बने होते हैं। ये कोशिकाएं उसी तरह चपटी होती हैं जिस तरह सरीसृपों या मछलियों के शल्क होते हैं और इसीलिए इन्हें शल्की एपिथेलियम या अंग्रेजी में Squamous epithelium कहा जाता है। अब चूंकि ये कोशिकाएं अत्यधिक चपटी होती हैं, इसलिए पदार्थ आसानी से दोनों दिशाओं में इनके आर पार जा सकते हैं, विसरण कर सकते हैं। यही कारण है कि रक्त केशिकाओं यानी कि कैपिलरीज और फेफड़ों के अंदर जो कूपिकाएं पाई जाती हैं, एल्वियोलाई पाई जाती हैं, उनमें शल्की एपिथेलियम होते हैं। अब यदि हम शल्की एपिथेलियमी कोशिकाओं की एक परत लें और इसे एक नली के आकार में लपेट दें तो यह परत कुछ इस तरह दिखाई देती है। और रक्त केशिकाएं भी इसी तरह होती हैं, कैपिलरीज भी इसी तरह होती हैं। इसका कारण यह है कि रक्त केशिकाओं की दीवारें चपटी शल्की एपिथेलियमी कोशिकाओं की केवल एक परत से बनी होती हैं। वास्तव में यह केशिकाओं के ठीक तरीके से काम करने के लिए भी बहुत आवश्यक है। क्यों? क्योंकि केशिकाएं ही शरीर के सभी ऊतकों तक आवश्यक पदार्थ पहुंचाती हैं। ये केशिकाएं हमारे शरीर के सभी भागों से जुड़ी होती हैं और ऊतकों एवं कोशिकाओं तक ऑक्सीजन पहुंचाने तथा वहां से अपशिष्ट कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर लाने का काम करती हैं। ये इन कोशिकाओं को पोषक तत्वों की भी आपूर्ति करती हैं और अपशिष्ट उत्पादों को भी बाहर लाती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड की तरह जो बाकी अपशिष्ट बनते हैं उनको भी बाहर लाती हैं। लेकिन ये केशिकाएं ये सब काम इसलिए कर पाती हैं क्योंकि इनकी दीवारें शल्की एपिथेलियमी कोशिकाओं की बनी होती हैं, जिसके कारण अत्यधिक ये पतली होती हैं और इसीलिए ये सारे पदार्थ इनके आर पार जा सकते हैं, इनमें विसरण कर सकते हैं। इसी प्रकार यदि हम कूपिकाओं को देखें, एल्वियोलाइज को देखें, तो इनकी दीवारें भी केवल एक शल्की एपिथेलियमी कोशिका जितनी मोटी होती हैं, क्योंकि ये भी शल्की कोशिकाओं की केवल एक परत से बनी होती हैं। और यह कूपिकाओं के लिए भी आवश्यक है। क्यों? क्योंकि ये कूपिकाएं फेफड़ों में मौजूद होती हैं और इन्हीं के माध्यम से फेफड़ों में गैसों का आदान प्रदान होता है। गैसों के इस विनिमय के लिए ये कूपिकाएं रक्त की केशिकाओं के अत्यधिक निकट होती हैं, उनके संपर्क में होती हैं, उनसे निकटता से जुड़ी होती हैं। जैसे मान लीजिए यह एक केशिका है और जब हम सांस लेते हैं तब वायु से ऑक्सीजन फेफड़ों में आती है और फेफड़ों के भीतर मौजूद कूपिकाओं के माध्यम से यह ऑक्सीजन रक्त की केशिकाओं में चली जाती है और फिर रक्त में मिल जाती है। इसके बाद रक्त के द्वारा इसे शरीर के अलग अलग भागों में सभी कोशिकाओं तक पहुंचा दिया जाता है। इसी तरह शरीर के अलग अलग भागों में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, जिसे यहाँ केशिकाओं तक लाया जाता है फेफड़ों के पास, वह यहाँ इन केशिकाओं से फेफड़ों में कूपिकाओं में चली जाती है, फेफड़ों के भीतर कूपिकाओं में चली जाती है और फिर इसे फेफड़ों द्वारा सांस छोड़ते समय शरीर से बाहर कर दिया जाता है।
कूपिकाओं और केशिकाओं के बीच गैसों का यह विनिमय आसानी से इसलिए हो पाता है क्योंकि कूपिकाएं और केशिकाएं ये दोनों ही शल्की एपिथेलियमी कोशिकाओं की केवल एक परत से बनी होती हैं। इनकी मोटाई बहुत कम होती है और इसीलिए इनके बीच ये विसरण पदार्थों का विनिमय हो पाता है। ठीक है, इन दोनों ही मामलों में जो शल्की एपिथेलियम होते हैं उन्हें हम सरल शल्की एपिथेलियम यानी कि सिंपल Squamous epithelium कहते हैं। इन्हें सरल इसलिए कहते हैं क्योंकि इनमें कोशिकाओं की केवल एक परत होती है। लेकिन एक अन्य प्रकार के शल्की एपिथेलियम भी होते हैं और इनमें कोशिकाओं की कई परतें होती हैं, जैसा कि इस चित्र में आप देख सकते हैं। इस तरह के शल्की एपिथेलियम को हम स्तरित शल्की एपिथेलियम यानी कि स्ट्रेटिफाइड Squamous epithelium कहते हैं। स्तरित क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कोशिकाओं के कई स्तरों या कई परतों से मिलकर बने होते हैं। चूंकि इनमें कोशिकाओं के कई स्तर होते हैं, इसलिए पदार्थों का इन सभी परतों के, इन सभी स्तरों के आर पार जाना, इनसे पदार्थों का विनिमय होना काफ़ी कठिन होता है। और वास्तव में कई परतों का होने का उद्देश्य भी यही है। इसका मतलब ये एपिथेलियम पदार्थों के विनिमय के लिए नहीं बने होते। तो फिर ये किस लिए होते हैं? दरअसल इनका काम शरीर के अंगों की सुरक्षा करना होता है। चूंकि इनमें बहुत सारी परतें होती हैं, इसलिए ये एपिथेलियम काफ़ी मोटे होते हैं। अब ऐसे में मान लीजिए कि ऊपर की कुछ परतें किसी कारण से क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, जैसे कोई घाव हो जाए या फिर किसी रासायनिक पदार्थ के संपर्क में आने के कारण ऊपर की ये परतें क्षतिग्रस्त हो जाती हैं या नष्ट हो जाती हैं, तब भी नीचे की परतें अपने नीचे मौजूद ऊतकों और अंगों की सुरक्षा के लिए बनी रहती हैं। अब क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस प्रकार के एपिथेलियम शरीर में कहाँ मिलेंगे? निश्चित रूप से ये शरीर के उन सभी भागों में मिलेंगे जहां नीचे स्थित ऊतकों की सुरक्षा की आवश्यकता होती है, जैसे त्वचा की ऊपरी परत। हमारी जो त्वचा की ऊपरी परत है ये नीचे के ऊतकों की सुरक्षा के लिए होती है, इसलिए यहाँ पर हमें जो स्तरित शल्की एपिथेलियम है वो मिलते हैं। इसी तरह कुछ अन्य भाग भी हैं, जैसे मुख गुहा यानी मुख के अंदर की जो हमारी स्किन होती है, चमड़ी होती है, वहाँ पर भी स्तरित शल्की एपिथेलियम मिलते हैं। अब यदि हम स्तरित शल्की एपिथेलियम को थोड़ा बारीकी से देखें तो हमें पता चलता है कि इनकी सबसे ऊपर की कुछ परतें चपटी और पतली होती हैं, ठीक वैसे ही जैसे हमने सरल शल्की एपिथेलियम में देखा था। लेकिन यदि हम नीचे वाली परतों को देखें तो ये परतें चपटी नहीं है, इसके बजाय ये थोड़ा घनाकार दिखाई देती हैं। फिर भी हम इन्हें शल्की कहते हैं। क्यों? क्योंकि स्तरित शल्की एपिथेलियम का नामकरण इनकी केवल सबसे ऊपरी परतों की संरचना के आधार पर रखा गया है और कोशिकाओं की कई परतों से बने होने के कारण स्तरित शल्की एपिथेलियम को संयुक्त एपिथेलियम यानी कि कंपाउंड एपिथेलियम भी कहा जाता है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने दो प्रकार के शल्की एपिथेलियम देखे।
सरल शल्की एपिथेलियम और स्तरित शल्की एपिथेलियम। सरल शल्की एपिथेलियम पदार्थों के विनिमय के लिए उत्तम होते हैं, जबकि स्तरित शल्की एपिथेलियम का उपयोग मुख्य रूप से शरीर के महत्वपूर्ण अंगों की सुरक्षा के लिए होता है।